काफी समय पहले जॉन को रियलाइज हुआ कि वो जानवरों से बात कर सकता है। उसके पापा को लगा कि उसका बचपना है, पर समस्या तब शुरू हुई जब वो अपने डॉग की तरह बिहेव करने लगा। उसके पापा को लगा कि उस पर किसी जादू का असर है, इसलिए एक पादरी जॉन से मिलने आए। पर ये सब देखकर जॉन के डॉग को उन पर काफी गुस्सा आया, पर इसका नतीजा बहुत ही बुरा था क्योंकि उसे हमेशा के लिए जॉन से दूर कर दिया गया। और ये सब देखकर जॉन ने डिसाइड किया कि वो जानवरों की कोई बात नहीं सुनेगा। और इसके तीस साल बाद वो एक काफी सक्सेसफुल डॉक्टर होता है और उसके मन में जानवरों के लिए कोई हमदर्दी नहीं होती। ये उसकी छोटी बेटी माया है, ये उसका पेट है जिसका नाम है रॉडनी। उसे जानवरों से बहुत प्यार था। वो अपने पापा से कहती है कि उसको एक डॉग चाहिए, पर जॉन उसे कहते हैं कि तुम्हें कोई डॉग नहीं मिलेगा, तुम्हारे पास पहले से एक चूहा है। इसके बाद जॉन को हॉस्पिटल जाना था। उसके काम में उसके दो पार्टनर्स थे। अब इसके बाद पूरी फैमिली को वेकेशन पर जाना था। जॉन इन्हें कहते तुम्हें जाना होगा, मैं कुछ काम खत्म करके तुम्हारे पास आऊंगा। अब अगली सुबह जॉन को एक मीटिंग में जाना था। उसके बाद फाइनली वो अपनी वेकेशन में जा सकता था, पर इसी बीच उसकी गाड़ी से एक छोटा सा एक्सीडेंट होता है। वो डॉग उसे काफी डांटता है और ये सारी चीजें कुल्लू देख रहा था। उसे रियलाइज होता है कि जॉन जानवरों से बातें कर सकता है। अब इसके बाद जॉन और उसके पार्टनर्स की कुछ बायर्स के साथ मीटिंग होती है। दरअसल वो इनकी बिल्डिंग को लेना चाहते थे, पर इसी बीच जॉन को काफी सारे जानवरों की आवाजें आती है। सब उससे बात करने की कोशिश कर रहे थे। इसी बीच रॉडनी भी उससे बात करने लगता है। दरअसल पिछले तीस सालों से जॉन ने किसी भी जानवर से बात नहीं की थी और ये सारी चीजें उसके लिए काफी परेशानी पैदा कर रही थी। और रात के समय एक उल्लू से बातें करता है। वो उससे बताता है कि मैंने तुम्हें डॉग से बातें करते हुए देखा, मुझे पता है तुम एक डॉक्टर हो। जॉन देखता है उसके पंख में थोड़ी सी तकलीफ है, इसलिए वो उसे ठीक कर देता है। पर ऐसा करने से सब जानवर उसके पास आने लगते हैं। कुछ ही समय में काफी सारे जानवर उसके सामने होते हैं। सबको कोई ना कोई तकलीफ थी और ये सब देखकर जॉन अपनी गाड़ी निकालता है। वो एक डॉक्टर को कॉल करता है। वो कहता है उसे अपने ब्रेन का स्कैन करवाना है। इसी बीच उसकी मुलाकात होती है दो चूहों से। जॉन उनसे बातें करने लगता है कि तभी डॉक्टर उसको देख लेता है। वो उसका स्कैन करता है। उसे बताया जाता है कि सब कुछ नॉर्मल है। इसके बाद उसे वापस जाना था कि तभी उसकी नजर एक डॉग पर जाती है। ये वही डॉग था जो उसकी गाड़ी से टकराया था, इसलिए जॉन उसे आजाद करवा लेता है। वो उसे डॉक्टर के पास भी ले जाता है। इसी बीच उसे माया का कॉल आता है। माया को ऐसा लगता है कि उसके पापा उसके लिए एक डॉग लेने गए हैं और मजबूरन जॉन को उस डॉग को लेकर आना पड़ता है। वो उसे लकी नाम से बुलाता है और माया उसे देखकर काफी खुश होती है। और दूसरी तरफ उस उल्लू ने सबको बता दिया था कि काफी अमेजिंग सा डॉक्टर है, जिस वजह से सारे जानवर उसके पास आते हैं। वो किसी को बता भी नहीं पाता कि उसकी समस्या क्या है, क्योंकि कोई उसका यकीन ही नहीं करता। सब तरफ बहुत सारे जानवर थे, इसलिए वो उन सबको एक कमरे में बंद कर देता है और एक एक करके ये सारे जॉन को अपनी तकलीफ बताते हैं। जॉन इन सबका इलाज करता है। इसी बीच एक सर्कस का बंदर उससे मिलने आता है।
वो उसको बताता है कि उसका दोस्त काफी तकलीफ में है, इसलिए जॉन उसके दोस्त से मिलने जाता है। ये दरअसल सर्कस का एक शेर था। उसे बताता है कि काफी समय से वो बहुत तकलीफ में है, उसे काफी सरदर्द होता है और उसे ऐसा लगता था कि वो मरने वाला है। जॉन उसे कहता है कि अगर मामला सीरियस होगा तो मुझे तुम्हें ऑपरेट करना होगा, पर ऐसे ही मैं तुम्हें बाहर नहीं ले जा सकता, सब लोग काफी ज्यादा डर जाएंगे, इसलिए वो उसे सर्कस में रहने के लिए कहता है। वो उसे कहता है मैं तुम्हें लेने जरूर आऊंगा। इसके बाद जॉन अपने पार्टनर से बात कर रहा था। वो उसे बताता है कितने सालों में उसने फाइनली कुछ जानवरों की मदद की और उसे काफी अच्छा लग रहा है। उसे अपने डॉक्टर होने पर नाज है। अब ये सब सुनकर उसके पार्टनर को काफी ज्यादा अजीब लगता है। वो उसकी वाइफ को कॉल करता है। उसकी वाइफ देखती है कि उसके घर में काफी सारे जानवर हैं। इस बीच एक चूहा जॉन से कहता है कि उसका दोस्त काफी तकलीफ में है, इसलिए जॉन उसे ट्रीट करता है। वो उसे अपने साथ अंदर ले जाता है। अब ये सब देखकर सबको लगता है कि जॉन पागल हो गया है। वो सबको समझाने की बहुत कोशिश करता है कि वो जानवरों से बात कर सकता है, पर कोई उसका यकीन नहीं करता। कुछ ही देर में वो चूहे को सही कर देता है, पर उसके अच्छे काम का नतीजा उसके लिए बुरा साबित होता है। उसको थेरेपी के लिए जाना पड़ता है और कोई भी उसका यकीन नहीं करता। उसकी पत्नी भी उसका विश्वास नहीं कर पाती। अब आने वाले काफी समय वो इस सेंटर में रहता है। वहीं दूसरी तरफ लकी उस शेर से मिलने जाता है। वो शेर उसे कहता है कि जॉन ने उसे धोखा दे दिया है, वो कभी उसका इलाज करना ही नहीं चाहता था। पर लकी उसे सब बताता है और साथ ही वो जॉन से बात करता है। अब जॉन को कैसे भी करके यहाँ से बाहर निकलना था, इसलिए फाइनली उसके दिमाग में एक आइडिया आता है। वो डॉक्टर से कहता है कि तुम मुझे जाने दोगे, अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं किसी को नहीं बताऊंगा। तुम लड़कियों के कपड़े पहनना पसंद करते हो। उसके डॉक्टर को समझ नहीं आता कि उसे ये सब कैसे पता चला। दरअसल जॉन को ये सारी बातें उस डॉक्टर की बिल्ली ने बताई थी। अब डॉक्टर के पास कोई ऑप्शन नहीं होता, इसलिए जॉन फाइनली अपने काम और अपने घर पर वापस जाता है। इस बीच वो डिसाइड करता है कि वो जानवरों से बात नहीं करेगा और उसकी बेटी को ये जानकर काफी दुख हुआ था। उसे लगने लगा था उसके पापा बहुत अमेजिंग है कि वो जानवरों से बात कर सकते हैं। पर इसी बीच वो अपने दादा से कहती है कि मुझे जानकर बहुत दुख हुआ, मुझे लगता था मेरे पापा सबसे अमेजिंग है, उनमें कुछ अलग सी बात है। और ये सारी बातें जॉन सुन लेता है, इसलिए वो माया को सच बताते हैं। ये जानकर उसकी बेटी को काफी अच्छा लगता है। उसकी बेटी उससे कहती है कि उसे जानवरों की मदद करते रहना होगा, वो काफी ज्यादा अच्छा काम कर रहे थे। और जॉन का भी कुछ ऐसा ही मन होता है। वो जाकर उस शेर को ले आता है। वहीं दूसरी तरफ सर्कस वाले पुलिस को सब बता देते हैं। वहीं जॉन के पार्टनर्स देखते हैं कि जॉन के सामने एक शेर है। ये सब देखकर उन्हें काफी डर लगता है। इसी बीच एक पार्टनर कहता है कि हम जॉन को पागल साबित कर देंगे और सारा प्रॉफिट अपने पास रख लेंगे। पर दूसरे पार्टनर को ये सब पसंद नहीं आता। वो उससे कहता है मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा। वो उसे जोर से पंच करता है और सीधा जॉन के पास जाता है। जॉन उसे सब बताता है। इन्हें रियलाइज होता है इन्हें टाइगर का ऑपरेशन करना होगा, इसलिए वो उसे छुपा कर वहाँ से ले जा रहे थे। और बाहर सब लोग आए हुए थे, काफी सारे लोग और काफी सारी मीडिया थी। इस बीच शेर की नजर रॉडनी पर जाती है। वो उसका शिकार करने सबके सामने आता है।
और ये देखकर सब लोग उसे काफी डर जाते हैं। पर जॉन सबको सब कुछ बताता है कि कैसे इस टाइगर को एक सर्जरी की जरूरत है। वहीं बाहर पुलिस आती है पर उनके सामने काफी सारे जानवर होते हैं। ये पुलिस को अंदर नहीं जाने देते। जॉन सर्जरी को शुरू करता है। इसी बीच उसके पापा लीसा को बताते हैं कि कैसे बचपन में वो एनिमल से बात कर सकता था, पर उसे ये सब बंद करना पड़ा क्योंकि सबको उन लोगों से प्रॉब्लम होती है जो दूसरों से अलग होते हैं। उसको सबके जैसा बन के रहना पड़ा। और ये सब सुनकर लीसा उसके पास जाती है। वो जॉन से पूछती है कि टाइगर उससे क्या कह रहा है। जॉन लीसा को बताता है कि वो काफी ज्यादा डरा हुआ है, इसलिए लीसा उसे सहारा देती है और कुछ ही देर के अंदर ये सर्जरी सक्सेसफुल हो जाती है। और तभी जॉन डिसाइड करता है कि वो अपने काम को नहीं बेचेगा, वो ऐसे जानवरों की मदद करना चाहता है। उसके बारे में जो उसकी सबसे अलग बात थी वही उसे सबसे खास बनाती थी। और जब से उसने अपने आप को एक्सेप्ट किया उसकी जिंदगी काफी अच्छी हो गई। और इसी के साथ इस कहानी का अंत होता है। मेरी आपसे फिर से मुलाकात होगी एक और नई कहानी के साथ।